धीरे धीरे हम लोग इंसानी बस्तियों से बहुत दूर जा रहे हैं। हमारे पास पानी की कमी होने लग गई है। मैंने ये वाला ट्रैक इसी रास्ते से पहले भी किया था। अब यहाँ रास्ते के पास में देखो भाई, एक पानी की बोतल दिखी घास के बीच। अब शाम का ये वाला टाइम होता है भेड़ बकरियों को घर लाने का। पूरी भेड़ बकरियां रात भर यहीं बाहर पे रहती हैं। ले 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 ले। बुआ जी ने एक कहानी बताई कि मैं यहाँ पर तेरह साल से आ गया था, मतलब इस वाली जगह पे। बहुत सारे तारे टिमटिमाते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुबह सुबह बाहर का माहौल कुछ ऐसा है, बाहर एकदम नीला नीला आसमान दिखाई दे रहा है और ठीक सामने बर्फीली पहाड़ियाँ बड़ी सुंदर सी लग रही हैं अभी। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। आज हम सुबह सुबह अपने रांसी गांव से बिसुड़ी ताल का ट्रैक शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें लगभग चार पाँच दिन लग सकते हैं। हमारे गांव के ठीक सामने जो ये वाला पहाड़ है, ठीक इसी के ऊपर है बिसुड़ी ताल। तो चलो जी, अपना बैग भी तैयार है, सारा सामान अच्छे ढंग से रख दिया है। और अभी यहाँ पर कैलाश और ऋतिक भी आ गए हैं, इनके बैग भी तैयार हो गए हैं। सुबह के अभी साढ़े आठ हो रहे हैं। चलिए जी, पहले दिन का सफ़र शुरू करते हैं अपने रांसी गांव से बिसुड़ी ताल की तरफ। अभी अपने रांसी गांव से हम लोग निकल गए हैं। यहाँ से सबसे पहले हमें जाना है मनसुना मार्केट तक, वहाँ पर मिलेंगे हमें सुजान भाई और आलोक। अब वैसे तो हमें बुरवा गांव से जाना था, लेकिन हम लोग थोड़ा आगे आ गए हैं क्योंकि हमारे पास बाइक भी है, तो बाइक को सेफली मनसुना मार्केट में रखेंगे, उसके बाद फिर से वहां से गाड़ी करके बुरवा गांव आएंगे। मनसुना मार्केट से जो भी जरूरी सामान था हमारा वो सारा रख दिया है, बाकी बाइक भी हमने यहीं पे लगा दी है। अब यहाँ से जाना है हमें ठीक सामने इस वाली पहाड़ी पे ऊपर की तरफ। बाकी सारा सामान देखो भाई ऊपर अभी लोड कर दिया इसमें। यहाँ तक अनु भाई भी आए थे हमें छोड़ने के लिए, ठीक है फिर। और इस वाली गाड़ी से जाएंगे हम ठीक सामने बुरवा गाँव तक। अब मनसुना से पाँच किलोमीटर गाड़ी का सफ़र तय करके हम लोग पहुंच गए हैं बुरवा गांव के ऊपर। अब लास्ट यहीं तक रोड है, यहाँ से हमारा अब ट्रैक शुरू होगा। सुबह के अभी साढ़े दस हो रहे हैं, हमने अपना ट्रैक यहाँ से स्टार्ट कर दिया है। सभी दोस्तों के पास लगभग बीस से पच्चीस किलो के आसपास सामान है। और यहाँ से ट्रैक शुरू करते ही देखो भाई, यहाँ पे जो मेरा चश्मा है ये भी टूट गया, पता नहीं यहाँ पे रखा था या किसी ने पैर रखा होगा। बाकी अब यहाँ से हमें लगातार इस पहाड़ी पे ऊपर की तरफ चढ़ते जाना है। अब आगे बढ़ने से पहले यहाँ इस वाली जगह से पानी की व्यवस्था कर देते हैं, बीच में भरोसा नहीं कहीं पे पानी मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। वैसे इस वाली जगह पे तो है पानी, गुड़-गुड़ हो रहा है नीचे, लेकिन यहाँ पे भरने के लिए नहीं था। यहीं पास में ऊपर में ये टैंक बना हुआ है। बाकी यहाँ पर इस वाली धार से ठीक नीचे देखो भाई, ये है मनसुना गिरिया गाँव। ये प्रणाम, ये वो पानी भी बोल के
अन्त।
अभी यहाँ पे गांव वालों से पता लगा है कि यहाँ ऊपर इस वाले ट्रैक पे कहीं पर भी पानी नहीं है, जहाँ पर भी पानी होगा वो स्रोत सूख गए होंगे। तो अब यहीं से पानी लेकर जाना पड़ेगा हमें। अब इस वाली धार में देखो एक बड़ा सा बीएसएनएल का टावर लगा हुआ है जो कि ठीक हमारे तरसाली वाले घर से भी दिखता है। अब ये ठीक यहाँ नीचे है बुरवा गांव, तो अभी यहीं निकले हैं हम पानी की ढूंढ खोज में। धूप ना आज बहुत तेज है तो ऐसे में कोई भी रिस्क नहीं ले सकते हैं, यहीं से पानी की व्यवस्था करनी पड़ेगी। अब यूं ही नहीं कहते हैं कि जल ही जीवन है। अब देखो भाई आफत आ गई, ऊपर से वापसी यहाँ नीचे आना पड़ा पानी के लिए। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर थोड़ा सा पानी आ रहा है।
इसको आफत नहीं, इसको बोलते हैं रहनी पड़ी।
चलिए जी, ठीक 11 बजे हमने यहाँ से ट्रैक शुरू कर दिया है। इस बार भी हम वही पांच पुराने दोस्त इस वाले ट्रैक पे निकले हैं। कैलाश पहाड़ी, ऋतिक नेगी, सुजान वैजी और आलोक राणा। आसान नहीं होने वाला है ऐसी तेज़ धूप में ये वाला ट्रैक करना। बस किस्मत अगर साथ दे, बीच बीच में पानी मिलता रहे तो हो जाएगा।
यहाँ मैंने एक चीज़ देखी है, वृक्षारोपण बहुत ज़्यादा करा हुआ है, वो भी खासकर इन चीड़ के जंगलों के बीच में, और वो भी बांज के पेड़।
बीच बीच में ऐसा घना सा जंगल भी है, तो ऐसी जगह ना थोड़ा सा सावधानी से चलना पड़ेगा। ऐसी जगह जंगली जानवरों का डर रहता है, खासकर भालू। प्रणाम। ये घास में देखिए जी, इस वाले जंगल में अक्सर भुरवा गांव वाले घास के लिए आते रहते हैं। तो गांव की बहुत सारी महिलाएं मिल रही हैं जो कि घास लेकर जा रही हैं अभी घर के लिए, और उन्हीं से हम लोग पूछ रहे हैं कि बीच में इस वाले ट्रैक पे कहाँ कहाँ पे पानी मिल सकता है। दिन के अभी साढ़े ग्यारह हो गए हैं, ये हमारा दूसरा ब्रेक है। बहुत भयंकर गर्मी हो रही है। अच्छी बात यह है कि चारों तरफ बड़े बड़े चीड़ के पेड़ हैं, तो बीच रास्ते में ना छाव है। अब यहाँ रास्ते के पास में देखो भाई, एक पानी की बोतल दिखी घास के बीच। ये देखो भाई, इस पे पानी भी रखा हुआ है, तो इसको यहीं पे रख देते हैं। जो गांव वाले यहाँ पे घास के लिए आते होंगे शायद ये उन्होंने रखी होगी। और यहाँ पर इस वाली धार में भी देखो भाई, बड़े बड़े घास के भारे बिछाए हुए हैं। अभी हम लोग इतनी हाइट पे आ गए हैं, यहाँ से दूर दूर बहुत सारे गांव दिखाई दे रहे हैं इन पहाड़ों पे। आगे बढ़ते हुए यहाँ देखो भाई, बड़े बड़े से देवदार के पेड़ हैं और इन्हीं पेड़ों पे निनरों की खूब आवाज़ आ रही है। प्रणाम। ये घास पे अच्छा बिसुड़ जाना। अब तो भूख भी लगने लग गई है, हमने सुबह नाश्ता भी नहीं किया है, तो घर से रोटी भी रखी हुई है ट्रैक के लिए और साथ में मनसुना मार्केट से समोसे भी रखे हैं, तो यहाँ पर कुछ खाते हैं, उसके बाद एनर्जी आएगी तभी आगे का ट्रैक हो पाएगा। चलिए जी, अब यहाँ से भी आगे बढ़ते हैं और हमें यहाँ से ऊपर की तरफ होके ठीक सामने इस वाली पहाड़ी पर ऊपर की तरफ बढ़ना है। यहाँ इन पहाड़ों से गांव की जितनी भी महिलाएं घास ले जाती हुई दिखाई दे रही हैं, इन्हीं जगह से लेकर जा रही हैं। देखो आजकल यहाँ पे जो हरी भरी घास है उसको काट कर ऐसे सुखाते हैं। vishudi tal वाला ये ट्रैक बहुत सारे गांव से होकर जाता है।
और मैं पिछली बार जब आया था यहाँ पे उस टाइम पे भी बुरा गांव से ही होकर आया था और इस बार भी इसी वाले गांव से होकर आना हुआ। ठीक सामने गडगू गांव है, वहाँ से भी ऊपर की तरफ ये वाला ट्रैक जाता है बिसुड़ी ताल के लिए। लेकिन जहाँ तक सुनने में आया बुरा गांव से ही सबसे इजी ये वाला ट्रैक पड़ता है। अब धीरे धीरे हमारे पास पानी की कमी होने लग गई है। मैंने ये वाला ट्रैक इसी रास्ते से पहले भी किया था, वो किया था मानसून के टाइम पे अगस्त महीने में। उस टाइम पे तो उतनी दिक्कत नहीं थी पानी की, जगह जगह थोड़ा बहुत छोटे छोटे कुएं थे तो वहाँ से हमने पानी भर दिया था। लेकिन इस बार कहीं भी रास्ते में अभी तक हमें पानी नहीं मिला। हमें आराम आराम से लगातार इन पहाड़ों पे ऊपर की तरफ चढ़ते रहना होगा। जहाँ पर भी थोड़ा बहुत थकान लगेगी थोड़ा थोड़ा रेस्ट करेंगे और इससे ना हम जल्दी जल्दी अपनी मंजिल पे भी पहुँच जाएंगे फिर। और अभी तक मुझे लगता है हमने 50% ट्रैक भी कंप्लीट नहीं किया होगा। यहाँ आसपास पूरा जंगल वाला एरिया है, बड़े बड़े से पेड़ हैं और इन पे ना बहुत सारे लंगूर हैं। चलिए जी, यहाँ पर फाइनली एक मरोड़ा दिख गया है हमें। प्रणाम। हाँ बैठे हैं, वाह बढ़िया बढ़िया। हम मथी बिसुड़ी। हाँ यो आसपास के एक पानी भी बोल। ये जगह है रूपणी खर्क और यहाँ पर भी एक मरोड़ा बना रखा है। गांव वाले जो भी मवेशियाँ पालते हैं तो वो ऐसी जगह आते हैं, कुछ महीनों तक यहाँ पर अपने गाय बैलों को चराते हैं क्योंकि यहाँ आसपास खूब सारी घास रहती है। चलो भाई, यहाँ पे बॉडी जी हैं बुरवा गांव के, तो यहाँ पर ना पानी मिल गया अभी हमें। चाय ना भाई, घाम हुई हद चाय ना उन्होंने दिन तब। जो ये बॉडी जी हैं ये भी यहाँ पर बहुत दूर से पानी लेकर आते हैं। ऐसी जगह पता लगता है भाई कि पानी सबसे कीमती चीज़ है। बाकी जो भी ये मरोड़ा बनाए हुए रहते हैं ये पत्थर और ऊपर इनकी जो ये छत है ना ये घास की बनाई हुई रहती है। अब इस वाली जगह पे भी दो तीन मरोड़ा हैं, एक ये नीचे है, एक ये यहाँ पर है और एक ठीक सामने उस वाली जगह पे जहाँ से अभी हमने पानी लिया। बिसुड़ी वाले ट्रैक पे जब हम पहली बार आए थे तो उस टाइम पे हमने यहाँ से एक ककड़ी निकाली थी, मतलब उस टाइम पे इधर आसपास खूब सारी ककड़ियाँ लगी थी, लेकिन अब तो आजकल ककड़ियों का टाइम नहीं है तो एकदम चारों तरफ कुछ भी नहीं है। ठीक है बाबा, उन्होंने दिन मिलो तब। अच्छा तब अब यहाँ मरोड़ा पे लाइट के कोई साधन तो नहीं रहते हैं। देखो भाई यहाँ पे ना छोटी सी एक सोलर प्लेट लगाई हुई है चार्ज पे। जब हम किसी जगह पे दोबारा आते हैं ना तो यादें फिर से ताज़ा हो जाती हैं। ठीक इसी पेड़ की इस वाली जगह पे हमने मैगी बनाई थी जब हम पहले आए थे इस वाले ट्रैक पे। आगे बढ़ते हुए अभी हम लोग ठीक ऐसी जगह पे पहुंच गए हैं जहां से हमारा रांसी गांव भी दिखाई दे रहा है, ठीक बहुत दूर। वो सामने की तरफ देखो भाई, हल्का सा इन पेड़ों के बीच से। और अभी तो हमने इस पहाड़ को बहुत चढ़ना है। कहीं दूर से जब अपना गांव दिखाई देता है तो एक अलग ही खुशी महसूस होती है।
और यहाँ पर इस वाली जगह पे देखो भाई खूब सारी शल पड़ी है, जिसके कि खूब सारे औषधीय गुण होते हैं। कहते हैं जिसको पथरी होती है तो उसको गलाने में ये काफी लाभकारी होता है। अब जी ने जो ये हमें ये पानी दिया है ये हमें पूरा ऊपर टिंगरी तक चलाना है, क्योंकि बीच में कहीं पर भी पानी नहीं है। तो थोड़ा थोड़ा सही जहाँ पर प्यास लगेगी सभी लोग पीते रहेंगे। ट्रैक पे ऐसे चॉकलेट कैंडी से बहुत सारा मिलता है, एकदम इंस्टेंट एनर्जी मिल जाती है भाई। अब इस पूरे ट्रैक पे हमें पानी की बहुत तलाश थी और यहाँ पर एक बड़ी सी खाल बना रखी है, तो यहाँ पर ना ये शायद बारिश का पानी जमा हो रखा होगा। और यहाँ आसपास बहुत सारी मवेशियाँ भी लाई रहती हैं, तो शायद ये उनके पीने के काम में आ जाता होगा। अब जहाँ हमने बिल्कुल भी पानी नहीं देखा वहाँ अगर इतना भी पानी दिख जाए बड़ा सुकून मिलता है। धीरे धीरे हम लोग इंसानी बस्तियों से बहुत दूर जा रहे हैं। अभी तो आसपास पहाड़ियों पे गांव तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे शाम तक हो सकता है गांव तो नज़र क्या कोई इंसान भी नज़र नहीं आएगा। दिन के अभी सवा तीन हो रहे हैं। लगातार इस खर्क से आगे बढ़ते हुए हमें ठीक इस घने जंगल से होकर इस वाले टॉप से पीछे जाना है। अगर ऐसे ही आराम आराम से चलते रहेंगे तो हो सकता है शाम होने से पहले हम लोग वहाँ पर पहुँच जाएंगे। अब आज के ट्रैक के लिए हमने रोटियां ला रखी थी घर से, तो चलो भाई अभी भूख भी लगने लग गई है, यहाँ पर एक बार रोटी खाते हैं। तो यहाँ पर देखो भाई खूब सारी रोटियां हैं, साथ में बैगन का भरता जो कि ऋतिक घर से लेकर आया है। शाम के अभी चार बज गए हैं। अब हमारे पास लगभग सवा दो घंटे के आसपास टाइम बचा हुआ है, क्योंकि सवा छः साढ़े छः बजे के आसपास अंधेरा होने लगता है। यहाँ इन पहाड़ों की धूप भी चले जाएगी। और अभी रोटी खा के ना थोड़ा एनर्जी भी आ गई, तो अब फटाफट निकलते हैं भाई आगे के सफर पे। सुजान भाई का थोड़ा सा सरदर्द होने लग गया था, अब कैसा है?
अभी ठीक है।
ठीक है। अब ऐसी जगह अगर सरदर्द होने लगेगा तो बहुत दिक्कत हो जाती है। अच्छी बात यह है कि हमने अपने साथ मेडिसिन वगैरह रखी है। अब आगे आगे पूरा घना जंगल वाला रास्ता शुरू हो गया है। जब मैं पहली बार इस वाली जगह आया था उस टाइम पे इस चट्टान पे ना एक बोतल रखी हुई थी, यहाँ से हल्का हल्का पानी रिसता है। ऐसी जगह जहाँ बिल्कुल भी पानी ना हो वहाँ पर ऐसी जगह थोड़ा बहुत पीने लायक पानी तो जमा हो सकता है एक दो घंटे में। अभी हम लोग जिस जगह पे हैं यहाँ से नीचे एकदम गहरी खाई है, और जिनको भी ऊंचाई से डर लगता होगा ना तो वो लोग ऐसे रास्ते पे चल ही नहीं सकते हैं। अब यहाँ देखो भाई ऐसे मोटे मोटे खुरसू के खोखले पेड़ देखने को मिल रहे हैं। ये पेड़ बहुत साल पुराने होंगे और जैसे जैसे पुराने होते हैं ना वैसे खोखले होते हैं। ये देखो पूरा इसका तना खोखला हो रखा है भाई।
अब जैसे जैसे हम ऊपर पहाड़ों पे चढ़ रहे हैं ऐसे कुकड़ी के फूल देखने को मिल रहे हैं। शाम के अभी साढ़े पाँच होने वाले हैं। अब ऐसे ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जैसे ही सनसेट होता है वैसे ही उसके कुछ देर बाद अंधेरा हो जाता है फट से। तो फटाफट कोशिश करेंगे कि अंधेरा होने से पहले आज के अपनी मंजिल तक पहुँचे। यहीं ऊपर शायद भेड़ पालक हैं तो उनके कुत्तों की आवाज़ आने लग गई है भाई, तो आगे संभल कर जाना पड़ेगा। चलो भाई ठीक ऊपर में हमें छानी भी दिखाई देने लग गई। हे ले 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 ले, एक और आ गया, ले ले ले। और इनके गले पे देखो भाई ये लोहे का पार्ट लगाया हुआ है। अब इनको तो इंसान यहाँ पर बहुत कम दिखाई देते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पर आए सीधे ये यहाँ आ गए। अब जो भेड़ पालक हैं अपने साथ चार पांच ऐसे भोटिया कुत्ते रखते ही रखते हैं, जो भी भेड़ उन्होंने रखी रहती है अपने साथ उनकी रखवाली के लिए। प्रणाम।
प्रणाम प्रणाम, और सब लोग सब ठीक ठाक?
बस बढ़िया, आप स्वास्थ्य
बढ़िया, और सब ठीक ठाक?
बढ़िया बढ़िया। अब शाम का ये वाला टाइम होता है भेड़ बकरियों को घर लाने का, मतलब जहाँ पर रात को बसेरा रहते हैं। और देखो भाई ये पूरी भेड़ बकरियां रात भर यहीं बाहर पे रहती हैं। अब ये वाली जगह है तेलगुनी और रात भर यहाँ पर ना ये भेड़ बाहर पे ही रहेंगे और ये बोटिया कुत्ते इनकी रक्षा करेंगे। यहाँ से ठीक सामने चौखंबा पर्वत दिखाई दे रहा है जिसमें सूरज की आखिरी आखिरी किरण है और इससे पूरा जो चौखंबा पर्वत है एकदम गोल्डन कलर का दिखाई दे रहा है भाई। अब ये वाली चॉकलेट कल शाम को गांव में कोई बाहर से घूमने के लिए आए थे उन्होंने दी थी। और देखो भाई अभी भूख लगने लग गई तो काम आ गई। वैसे हमने अपने पास पूरा एक चॉकलेट का डिब्बा रखा है। और देखो भाई नीचे की साइड से अभी एकदम घना सा कोहरा आने लग गया। देखिए जी यहीं घने जंगल के बीच अंधेरा होने लग गया है। अभी भी हमें यहाँ से ऊपर की तरफ चढ़ते जाना है भाई। और यहाँ पे सुजान भाई ने देखो भाई टॉर्च भी निकाल दी। अभी रास्ते का ना कुछ भी पता नहीं लग रहा है। जिस बार पहले हम यहाँ आए थे ऐसे ही रात के टाइम पे आए थे। चारों तरफ एकदम घना जंगल है और इसमें सब ने लाइट पकड़ रखी है। और मुझे लगता है अब यहाँ से लगभग चार पाँच सौ मीटर ही होगा Tingri bugyal. ले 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 कुत्ते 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 कुत्ते। प्रणाम जी।
हेलो।
शाम के अभी ठीक सात बज रहे हैं, हम लोग भी पहुंच गए हैं Tingri bugyal में। आज की हमारी मंजिल यहीं पर है। यहाँ पर एक मरोड़ा भी है, यहीं आसपास कहीं रहने की व्यवस्था करते हैं। अब बुरवा गांव से हमने लगभग ग्यारह बजे के आसपास चलना शुरू किया था और यहाँ पर पहुंचे सात बजे के आसपास। लगभग आठ घंटे लगे हमें इस पूरे ट्रैक में।
क्या साल हो गया?
नाना मम्मी तो कभी कभी कभी
अब यहाँ पर जो ये मरोड़ा है, यहाँ पर बौड़ा जी रहते हैं। बुरा आगे बोलने आप?
गड़ुआ।
गडुआ। अच्छा। ए बाबा। चलिए जी, अभी हम लोग भी पहुंच गए हैं यहाँ मरोड़ा के अंदर और गर्म कपड़े पहन लिए हैं। यहाँ पर सबसे पहले, क्योंकि ना पूरे ट्रैक पे बहुत पसीना आया, तो सबसे पहले जरूरी काम है गर्म कपड़े पहनना। बाकी यहाँ पर बौड़ा जी ने देखो भाई एकदम गर्मा गर्म चाय बना दी है।
बदनाथ बटे में मानने तक ये ये रे में पूर्व घूम जा।
सब।
परफेक्ट उनको वो देना पड़ता है बीच में नमक, यानी कि एक मुर्रू कोण सोचे ना।
देखिए जी, ऐसे मरोड़ा छानी पे रहने का सौभाग्य हर दिन नहीं मिलता है। सारे लोग बैठे हैं, ढेर सारी बातें कर रहे हैं और यहाँ पर बुआ जी से बहुत सारी बातें जानने को मिल रही हैं। और एक और बात, यहाँ पर थोड़ा जान पहचान भी लग गई। तो पहले मैंने बॉर्डर जी बोला था, लेकिन अब जब जान पहचान लग गई तो हमने बुआ जी बोलना है। बाकी यहाँ पर बुआ जी ने एक कहानी बताई कि मैं यहाँ पर तेरह साल से आ गया था, मतलब इस वाली जगह पे, और अभी सत्तर साल एज है, मतलब इसी जगह पे अभी भी काम करते हैं, अपने भेड़ों को चराते हैं। बहुत बड़ी बात है ये। बाकी देखो भाई, खाना भी हमारा बन गया है, इस पे चावल और यहाँ पे बन रहा है चौसा। अब ऐसे बुग्यालों का एक नियम होता है, जो चावल होता है उसको जो मरोड़ा छानी है उसके बाहर ही खाना पड़ता है, चाहे दिन हो रात हो या बारिश हो, हर हालत में चावल बाहर ही खाते हैं। बाकी हम लोग भी आ गए हैं यहाँ बाहर पे। रात के अभी दस बज रहे हैं, हमारा खाना पीना भी हो गया है। बाकी यहाँ Tingri bugyal से पूरा आसमान आज एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है और उसमें बहुत सारे तारे टिमटिमाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए जी, फिलहाल इस वाले ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। बाय।